हेलो फ्रेंड्स मैं हूं के पीजिंग आप देख रहे हैं मेरा चनल पड़ोगा तो पड़ोगे अगर आप सीगना चाहते हैं रोज कुछ नया तो प्लीज मेरा चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आगएन को जरूर दो आएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले तो मैं लाएं हूं आपके लिए क्लास 10 एकसरसाइज 1.4 का पहला कोस्चन और किताब है NCRT जली से शुरू करते हैं पहले कोस्चन से तो क्या कह रहा है बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया कि ये बताईए कि निमलिखित परिमे संख्याओं के दसमलो प्रसार सांथ है या कि सबसे पहले हम यहाँ पर क्या पताते हैं आपको कैसे पेचानेंगे कि सांथ समस लो है सके लिए हमें क्या करना है हमारे पास परिमे संख्याओ भिन लिखिए हैं उसका हमें हर च्ट करना है और जो हर है वो 2 की पावर N into 5 की पावर M के रूपका होना चाहिए ठीक है इसके सिवा कोई भी संख्या 5 और 2 के सिवा और कोई भी संख्या नहीं होनी चाहिए अगर वो सान्द समलो है तो 2 की पावर N और 5 की पावर M के रूपका होना चाहिए या केवल 2 की पावर N का रूपका हो या केवल 5 की पावर M के रूपका हो तब तो वो सांत दसमलो है अगर इस रूपका हर नहीं है तो वो असांत दसमलो के रूप में बदल जाएगा उसको हम लोग असांत दसमलो बता देंगे तो हम ये two और five लाएंगे कैसे हम हर के इस हर के अभाज गुड़नखंड करेंगे और अभाज गुड़नखंड के बाद हमको पता चलेगा कि ये सान्थ दसम्लो संक्या है या असान्थ दसम्लो संक्या है तो इस तरीके से हम question लगाएंगे तो जल्ली से शुरू करते हैं पहले लगाएंगे तब आपको clear हो जाएगा देखे क्या कह रहा है पहले question में कि तेरा बटे 31,25 अब 31,25 के अब आज जोड़न घंद आपको कर लेना है 31,25 तो देखे 5 से कटेगा 5,30 5,20 फिर से 5 किससे कटेगा 5 से कटेगा तो 25 बन जाएगा फिर से कटेगा तो 25 बन जाएगा और फिर ये 5 एकम पाँच तो क्या बन जाएगा 13 बटे 5 की पावर 1,2,3,4,5 पाँच की पावर 5 ठीक है ये हम इसको लिख सकते हैं अब देखे ये 13 बटे 5 की पावर 5 है तो लिख देंगे चूंकि हर पाँच की पावर M के रूपका है इसलिए यह सांत दसमलो संख्या है ठीक है तो इस तरीके से हम बता सकते हैं कि सांत दसमलो संख्या है यहीं पर दूसरा पाट देख लेते हैं इसका दूसरा पाट क्या लिखा हुआ है 17 बटे 8 तो दूसरे पाट में 17 बटे 8 इस 8 के गुणखन कर लेंगा तो क्या हो जागा 17 बटे 2 की पावर 3 और फिर यहां लिख देंगे चूंकि हर 2 की पावर n के रूप का है n कोई भी संख्या हो सकती है ठीक है n के रूप का है इसलिए यह सांत दस्मलों संख्या है बाकी आप लिख लेंगे ठीक है तो इस तरीके से हम 2 कोशन लगा सकते हैं चलिए देख लेते हैं तिसरा पाट तिसरे पाट में क्या कह रहा है चौशट बटे चारसो पचपन चौशट बटे चारसो पचपन तो दीखे यह लिखा हुआ है तो इसको हम क्या करेंगे अब आज जुड़ां कर लेंगे चारसो पचपन के तो चारसो पचपन तो पांच से काट लेंगे पांच पैटालिस पांच एकम पांच ठीक है साथ से कट जाएगा तेरा और तेरा एकम तेरा तो चौशट बटे पांच गुड़ें साथ गुड़ें तेरा तो लिख देंगे चूंकि हर पांच की पावर एन इंटू तू की पावर एम के रूप का नहीं है इसलिए यह असांत दसमलो संख्या है ठीक है तो देखे पहला और दूसरा हमारा सांत आगया था और तीसरा असांत आगया ठीक है इसी तरीके से हम चौथा भी लगा सकते हैं तो चौथा देख लेते हैं जली से चौथे पार्ट में पंदरा बटे सोला सोला सो के गुरंखन्या कर लेंगे दो से करतेंगे आठ सो चार सो दो सो सो पचास पच्चेस पांच तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, दो की पावर छे पंदरा बटे दो की पावर छे गुणे पांच की पावर दो अब देखे ये कट रहा है पांच, तीन, पंदरा काट भी लेते हैं और ये पांच से ये घात दो पट गई एक पांच पचा हमारे पास, ठीक है तो क्या बन जाएगा तीन बटे दो की पावर छे गुणे पावर एक तो लिख देंगे चोंकी हर दो की पावर एन गुणे पावर एम के रूप का है इसलिए यहाँ सांद सम्दों संख्या होगी इस तरीके से चौथा पार्ट हम लगा सकते हैं जली से पांचवे देख लेते हैं सारे पार्ट देख लेते हैं फड़ा फड़ तो पांचवे पार्ट में 29 बटे 343 तो 29 बटे 347 का घन होता है साथ की पावर 3 तो लिख देंगे अब देखें यहाँ पर हम ले अभाज गुरंखन कर लिए हैं अब लिख देंगे चौँ कि हर 2 की पावर एन इंटू 5 की पावर एम के रूप का नहीं है रूप का नहीं है इसलिए यह असान्त दसमलों संख्या होगी ठीक है छटा पावर 23 बटे 2 की पावर 3 गुरे 5 की पावर 2 सीधे अभाज गुरंखन करके ही दे रखा है तो यहां लिख देंगे चौँ कि हर 2 की पावर एन गुरे 5 की पावर एम के रूप का है इसलिए यहां सान्त दसमलों संख्या है तो 6 कोशन हम लोगों ने देख लिए हैं जली से आगे भी देख लेते हैं फड़ा फट सात्मा देख लेते हैं 2 की पावर 2 गुरे 5 की पावर 7 गुरे 7 की पावर 5 अब देखे एक बात और ध्यान रखेगा 2 की पावर 2 मिल गया 5 की पावर 7 मिल गया लेकिन 7 की पावर 5 मिला है एक बार ये जुरूद चेक कर लीजे क्या ये काट सकते हैं अगर काट सकते हैं तो काट दिया करेंगे ठीक है ना वरना फिर कोशन हमारा गलत हो जाएगा तो देखें यहाँ पर ये 7 से 129 नहीं कट रहा है क्योंकि 7 एकम 7 उनसर बचे का 7 के पाड़ेंगे उनसर आता नहीं है तो देखेंगे चूंकि हर 2 की पावर N गुणे 5 की पावर M के रूप का नहीं है के रूप का नहीं है इसलिए यह असान तसमलो संख्या है आठवा देखते हैं 6 बचे 15 6 बचे 3 गुणे 5 3 दूनी 2 बचे 5 आ गया तो लिख देखेंगे चूंकि हर 2 की पावर N गुणे 5 की पावर M के रूप का है ठीक है 2 की पावर N तो यहां पर है नहीं 2 की पावर N अठा दीजे तो 5 की पावर M के रूप का है इसलिए यह 7 असंबलों संख्या है अब देखें यहां पर 3 भी आया था और 5 भी आया था लेकिन हमने 3 काट दिया 3 दूनीचे अगर नहीं करता तो यह असान असंबलों हो जाता कई बच्चे यह गलती करते हैं कि नीचे हर के अभाज उड़न कर लेते हैं लेकिन उसको अंसर से सरल नहीं करते है और कोश्चन गलत हो जाता है इसलिए इस बात का ध्यान रखें ठीक है देखते हैं कोश्चन नमबर 9 35 बटे पचास तो 35 दूना पचास तो 35 बटे दो गुड़े 5 की पावर 2 5 सत्य पैंतिस और 5 से यह कर जाएगा तो क्या हो जाएगा दो बटे 7 बटे उपर साथ निखा हुआ है 7 बटे 2 गुड़े 5 तो लिख देंगा चूंकि हर 2 की पावर N इंटू 5 की पावर M के रूप का है इसलिए यहा 7 है ठीक है 10 बटे देख लेते हैं 87 बटे 210 तो 210 के बुड़ंखन कर लेंगे 105 तो पांच तीन से कर जाएगा तीन तीन नौ तीन पच्चे पंद्रा 5, 75, 35 और 7 एक कम साथ तो 87 बटे 2 गुड़ें 3 गुड़ें 5 गुड़ें 7 लेकिन 3 अभी बचा हुआ तो लिखेंगे 11 बटे 2 गुड़ें 3 गुड़ें 5 चुकि हर 2 की पावर N इंटू 5 की पावर M के रूप का नहीं है इसलिए यहाँ असांत दसमलो संख्या होगी तो इस तरीके से हम पहले कोश्चन को लगा सकते हैं उमीद है कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा जली शिरकर चल देते हैं दूसरे कोश्चन पर दूसरे कोश्चन में क्या रखा हुआ है उपर दिये तो यह उपर काट दिजे दिये गए प्रस्ण में उन परिमे संख्याओं के दसमलो प्रसार को लिखे जो सांत है यानि जो सांत है उसको हमें आपर उसका दसमलो प्रसार हमको लिखना है और वो भी लंबी प्रक्रिया नहीं करनी है ये भी आद रखेगा लंबे भाग की प्रक्रिया नहीं करनी है तो यहां पर हम लोगों ने जब ही जब निकाला था तो पहला जो था वो हमारा सांथ था ठीक है? पहला कोश्चन हमारा सांथ था तो कैसे मालूँ अभी तो हम लोगों ने पीछे निका रहा था जो सांत है और बिना भाग की लंबी प्रक्रिया करें बगयर तो देखिए कैसे करेंगे पहला पार्ट 13 बटे और 31 लिखा हुआ है इसके गुड़ांखंड कर लेंगा तो तेरा बटे देखिए नीचे जीरो बनाने के लिए सभी संख्याद जीरो बनाने के लिए दस की घात लगाने के लिए हमारे पास यहाँ दो की पावर पांच होना चाहिए तब ही दो पंचे दस बन जाएगा तो जब दो की पावर पांच हम नीचे ले आए तो उपर भी हमने गुणा कर द तो तेरा गुने दो की पावर पांच कामान कितना होता? 32 बटे 10 की पावर 5 उमीदे कि इतनी बात आपको सभंगे आगवी? पांच दून दस हर समान वो अंस समान वो सड़ी घाच समान है इसलिए आधार की गुणा कर देंगे तेरा और 32 की गुणा कर देंगे दो की पावर पांच का अवान बत्तिस होता है और तेरा की बत्तिस से गुणा कर देंगे तेरा दुनी 26 तेरा तियां 49 2 एक तालिस बटे 10 की गाथ 5 1, 2, 3, 4, 5 तो देखे 1, 2, 3, 4, 5 0 काट देंगे और दसमलो यहां 1, 2, 3 और फिर 4, 5 तो यहां दसमलो लगा देंगे तो कितना आंसर आजएगा 0, 0, 0, 4, 1, 6 उमीद है कि आपको इस तरीके से समझ में आया होगा क्या किया है फिर से बता रहते हैं 10 की गाथ 5 बन गया तो नीचे 5, 0 लगा लिए और 5, 0 काट दिया और दसमलो यहां से 1, 2, 3, 4, 5 पांच इस थान पहले दसमलो लगा दिया और इसको संख्या लिख दी अब चलते हैं दूसरे कोश्चन पर तो दूसरा कोश्चन भी हम लोगों ने जब लगाय था तो उसका आंसर हमारा कैसा आया था यह भी हमारा सांत आया था तो यह सांत आया था तो इसको हम लोग कैसे करेंगे देखिए दूसरे पार्ट को हम लोग दसमलो में कैसे बदलेंगे सत्रा बटे आठ लिखा था तो हम क्या करेंगे सत्रा बटे आठ को 2 की पावर 3 लिखेंगे तो दो की पावर 3 से गुणा और दो की पावर 3 से ओ सरी दो की पावर 3 लिखा है नीचे हमको 5 चाहिए तो 5 की पावर 3 से गुणा और 5 की पावर 3 से भाग ठीक है ताकि नीचे 10 बन जाए तो 17 गुणे 125 और नीचे 10 की पावर 3 अब यहां कर लेंगे तो देखे 17 और 125 की गुणा कर देंगे 17 पच्छे 85 हासिल लगा 8 17 दूनी 34 34 आठ 42 हासिल लगा 4 17 एकम 17 17 चार 21 21 पच्छेस बटे 1000 1, 2, 3 यहां से 1, 2, 3 तो कितना अंजर आ गया 2.125 यानि 2.125 इस तरीके से दूसरे पार्ट को हम लोग लगा सकते हैं उमीद है कि आपको बहुत अच्छी तरीके से स्वर्ण में आया होगा अब हम लोग क्या करेंगे तीसरे कोस्टन को देख लेते हैं और तीसरे कोश्टन हमारा कैसा आया था आइ थिंग 455 के गुरंखन कर लेते हैं गबर तो पांच ने पैंटालिस हाँ अब हाज यह गुरंखन आया थे तो इसको तो यह तो हमारा असांत आया था यह असांत आया था तो इसके हमें दस्मलो प्रसार नहीं लिखना है ठीक यह हमारा कैसा आया था इसको भी चेक कर लेते हैं साय असांत ही आया था तो गुरंखन करना जरूरी है तो यह 800 400 200 150 25 तो एक दो तीन चार पांच छे दो की पावर छे और पांच की पावर दो तो देखें पंद्रा बटे 2 की पावर छे गुड़े 5 की पावर दो ठीक है इसको हमने ऐसे बदल लिया अब देखें दो की पावर छे है और पांच की पावर दो है तो हमारे पास दस बनने के लिए 5 की पावर चार की कमी है कितने की कमी है पांच की पावर चार की तो पांच की पावर चार से गुड़ा कर दिया और उतने से ही हमने पांच की पावर चार से भाग कर दिया तो उपर क्या बन जाएगा 15 गुणे पजम 25 पंचे 125 पंचे 625 पांच की पावर 4 का मान 625 बटे नीचे 2 की पावर 6 और 5 की पावर भी 6 बन चुकी है तो टोटल 10 की पावर 6 बन जाएगा 15 की गुणा कर देंगा 15 15 पचे 75 हासिल लगा 7 पंड़ा दूनी 30 हासिल लगा 3 पंड़ा चका 90 93 93 95 बटे दस की पावर 6 दो तीन चार पांच 6 अब यहां आगे लगा लेंगे तो देखिए यहां काट लेंगे इसको एक दो तीन चार पांच 6 दसमलो काटा तो यहां से बगाएंगे एक दो तीन चार पांच 6 इस तामब दसमलो लगा दिया तो अन्सर आगा 0.009 3 साथ पांच इस तरीके से कष्छर नमर चार को हम लो लगा सकते हैं ठीक है तो इस तरीके से हम बहुत चारे कोर्शन लगा सकते हैं यह पांच वा तो असांध हमारा आया था तो इसको लगाना नहीं है यह हमारा असांध दसमलो आया था तो यह आप अपने आप कर सकते हैं यहाँ पर पांच की पावर यहाँ दो की पावर तीन नीचे लिखा हुआ है पांच की पावर दो लिखा हुआ है तो पांच की पावर एक से गुणा कर देंगे और पांच की पावर एक से भाग कर देंगे तो दो की पावर तीन और पांच की पावर तीन यानि दस की पावर तीन बन जाएगे तो आपको लगा ले जाएंगे और अगर किसी परकार के दिख्याते तो कमेंड में लिखते हैं मैं बता दूँगा आपको यह बिल्कुल्त आसान ही यहाँ पर पहले सरल कर लेना तीन दू नीचे और तीन-पचे-पंद्रा अब नीचे-पांच बन गया लेकिन बगाल दो की कमी तो दो से गुना दो से भाग है नीचे-दस, दो दू नी चार बटे-दस बन जाएगा पाट लेंगे तो 0,4 हमारा ऐसे यहां पर अचाँा पर कедव कलें एक फार स्कॐं कि यह सब्सक्राइब कर देंगे और उसके बीन फूराज कर देंगे यह हमारा था सब्सक्राइब स्ब्सक्राइब यह अश्युद्ट सत्य स्क्राइब पर लोग में लगा प्रसार नीचे दर्साए गए हैं प्रतेक इस्थित के लिए निर्धारित कीजिए कि यह संख्या पर्मे संख्या है यह नहीं यह पर्मे संख्या है और प्यू बटे क्यों के रूपकी है तो क्यों के अभाज गुणगंगंड के बारे में आप क्या कह सकते हैं तो देखिए या सांध दसमलो पहला पार तो लिखेंगे 43.123456789 यह संख्या लिखे वे तो लिखेंगे चुछ कि या एक सांध दसमलो संख्या है इसलिए यह पर्मे संख्या है तथा इसे पी बटे क्यू के रूप में लिखा जा सकता है लिखा जा सकता है ठीक है जहां क्यू नीचे वाला हर जो है नीचे जो क्यू है क्यूं कि दो की पावर एन गुणे पांच की पावर एम के रूप का होगा समझ गए? ये बाते क्यूं बता हैं हमने 2 की पावर M गुणे 5 की पावर M के रूप का क्यूं होगा? क्योंकि ये परिमे संख्या और 7 दसमलो है, 7 दसमलो है इसलिए 2 की पावर M और 5 की पावर M के रूप का है अगर इस सांग दसमलोग नहीं होता तो या 2 की पावर N, 5 की पावर M के रूपका नहीं होता तो इस तरीके से पहले पार्ट को हम लोग theoretical समझा सकते हैं ठीक है भासा में हम लोग बता देते हैं ऐसे ही कीनो पार्ट हमको बताने है चलिए देखते हैं दूसरे पार्ट में हमें क्या लिखना है दूसरा पार्ट देखिए तो दूसरा पार्ट क्या संख्या लिखी हुए 0,1,2,0 1,2,0,0,1,2,0,0,0 और एक दो जीरो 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 डेड़ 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 तो दिखेंगे चूंकि या अनवसानी अनावर्ती अनावर्ती दसमलो संख्या है इसलिए यहाः अपरी में संख्या है जिसे पी बटे क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सकता है ठीक है तो इस तरीके से हमने दूसरा पार्ट बता दिया अब तीसरा पार्ट देखिए अब तीसरे पार्ट में क्या कह रहा है इसको तुरा से साफ कर देते हैं 43, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और इस पर लगा हुआ बार्ट ठीक है तो लिखेंगे क्योंकि यह आवर्टी दसमलव संख्या है क्योंकि यह रिपीटेड है यहां रिपीट हो रहा है बार लगा हुआ है इसलिए यह एक परिमेशंख्या है तथा इसे पी बटे क्यू के रूप में के रूप में लिखा जा सकता है जा सकता है जहां क्यू तू की पावर एन इंटू पाइफ की पावर एम के रूप का नहीं होगा तो इस तरीके से तिस्टा कोर्शन लगा सकते हैं और इस तरीके से हमने अभ्यास कम्प्लिट कर लिया अगर मेरा बताय हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और चनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू फॉर वाचिंग मिलते हैं नेक्स वीडियो में